15 जून 2001 को सनी जेवल और अमिशा पटेल की फिल्म गदर रिलीज हुई फिल्म बलब बाशकर साबित हुई और बॉक्स अविस पर तावर तोड कमाई की अब 22 साल वाद फिल्म के नर्जशक अनील शर्मा ने सनी जेवल और अमिशा पटेल के साथ गदर तू बना रहे हैं फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है फिल्म में उतकर शिनमा होंगे जो सनी जेवल के बेटे के रोल में होंगे फिल्म गदर टू में एक बार फिर पाकिस्तान से जंग दिखाई जाएगी और जवान के रोल के लिए इंदौर के 200 जवान लड़कों को जुना गया है ये सभी नौजवान इंदौर फिजिकल एकड़्टी इंदौर में रहकर भारती सेना की तयारी कर रहे हैं फिलाल 62 जवान फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं ये शूटिंग 22 दिन सक चलेगी फिल्म में पाकिस्तान के बीच लड़ाई का सिक्वेंस फिल्माया जा रहा है इसी के लिए इंदौर के इन जवान लड़कों को साइन किया गया है ये सबी मजदूर और किसानों के बेटे हैं 22 साल बाद पर फिर से भारत और पाकिस्तान की जंग गदर टू में दिखाई जाएगी खबरों के मताबिक तारा सिंग यानि की सनी जवाल के बेटे जीते और उर्फ उतकर शिर्मा सेना के जवान के रोल में होंगे जो जूत के बीच अपने बेटे को बचाने के लिए सनी जवाल एक बार फिर सरहत पार करके पाकिस्तान जाएंगे फिल्म गदर टू में सेना के अफसर का गिर्दा निवा रहे है जितंदर बोर्पाल ने मीडिया से बातचीत के दोरान बताया कि एक साल पहले फिल्म के निर्देशक अनिल शर्मा अपनी टेम के साथ आय थे और करनेल से मुलाकात की थी उनका कहना था कि जो बच्चे यहां सेना की तयारी कर रहे हैं वे काफी जोशीले और फूर्ती वाले हैं शोचल मीडिया फर वाइरल वीडियो में इसके बारे में पता चला विल्म की शूटिंग के लिए उन्होंने 200 लड़कों को शायन किया है फिलाल दोस्तों आप गदराटू के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं